तो Bebo Company अपना एक उलनी स्मार्टफॉन लॉंच करने जा रही है जो कि है Bebo X80 Series अभी कुछ टाइम पहले Bebo न अपना X70 Series लॉंच कर था जिसके अंदर में तीन मॉडल देखने को मिले थे जो कि था Bebo X70, X70 Pro और X70 Pro Plus तो उसके अंदर में तीन मॉडल देखने को मिले थे और अ Bebo X80 Pro Plus तो इन तीनों के अंदर हमें क्या कुछ खास देखने को मिलेगा चलिए आज कि इस वीडियो के अंदर में आपको इन ही सब चीज़ों बार इम बताऊंगा तो वीडियो को लास्त तक जरूर देखना तो finally Bebo X80 Series launch होने वाली है तो चलिए हम बात करते हैं कि इस Bebo X80 Series के अंदर में कितने मॉडल देखने को मिलेगा तो बात करते हैं सबसे पहले इसके अंदर मॉडल की तो इसके अंदर आपको तीन मॉडल देखने को मिलेंगे जो कि पहला है Bebo X80 दूसरा है Bebo X80 Pro तीसरा जो ह वो है Bebo X80 Pro Plus तो यह तीन मॉडल इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे अब बात करते हैं कि इसके अंदर में क्या कुछ खात देखने को मिल सकता है तो देखो अब भी तो पूरी पूरी डिटेल सामने निकल के नहीं आई है बट जितनी भी लीक सामने निकल के आई है उ को 120Hz refresh rate देखने को मिलेगा तो यह काफी कमाल की चीज होने आले क्योंकि आपको refresh rate तो वाईसे ही fast देखने को मिल रहा है इसके अंदर और उसी के बात अगर हम बात करेंदर प्रोसेसर की तो इन तीनों ही मोडल से मुझे जो लगता है कि यह Bebo X80 Pro वाला जो मोडल है उसके अ मिलेगा काफी ज्यादा पाउरफुल होना लिए उसे के साथ साथ इसके अंदर आपको जी पी वो भी ज्यादा पाउरफुल देखने को मिलेगा तो देखते है कि इसके अंदर हमें कौन से मोडल के अंदर यह चीज देखने को मिल सकती है वैसे जिस मोडल के अंदर देखने देखने को मिलेगा जो कि 5X stabilization के साथ आएगा means कि जब आपका भी वीडियो गरा shoot करोगे रेर camera से तो आपको उसके अंदर जो सेकी footage होती ना उसमें आपको काफी जादा stabilization देखने को मिले क्योंकि इसके अंदर आपको 5X stabilization का support मिलता है तो वीडियो आपकी काफी स्मूथ होने वाली है क्योंकि जो भी वह एक सेवेंटी सीरीज लॉंच हो थी उसके अंदर यह चीछ देखने को मिलाता है लाइक जैसे गिंबल होता है उसी के तरह इसके अंदर आपको stabilization देखना को मिलेगा उतना नहीं बढ़ आज करके जो फोन उनके अंदर तो ऐसे भी stabilization बहुत अच्छी होती होती है फोन के फ्रेंट कैमरे के अभी कोई डीटेल सामने निकल के नहीं बाकि अगर बात करें फोन के अंदर या फिर उससे थोड़ा बहुत अप चार्जर भी देखनीं मिल सकता है इसके अंदर आपको थोड़ा कम भी देखना हो मिल सकता है यह तो इनके के स्पेसिफिकेशन की जो भी अभी सामने निकल के आई थी आप बात कर लेते हैं में इनके प्राइज की क्या प्राइज हो सकती है तो देखो जो बीबो एक्स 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 प्रो प्लस है उसकी प्राइज के अगर हम बात करें तो वह आपको सेवेंटी थाउजन के आराउंड देखने को मिल सकता है जब भी लॉंच होगा बट यह कोई फाइनल प्राइज नहीं बता रहा हम है डिपेंड करते कि कौन सा मॉडल है कौन सा वेरेंट ह उसके उपर आपका जो प्राइज हो आप एंड डाउन होता रहेगा तो आप लोग उस साइम जब यह फोन लॉंच हो जाएगा इंडिया में तब आप उसकी प्राइज पता चल जाएगी आपको वैसे अभी पता नहीं चलेगी क्योंकि लिक्स में तो कभी कोई प्राइज कोई कम भी बता देता है तो हम उसके उपर नहीं बता सकते बट हाए जो अंदाजा लगाना होता है जो एक हाँ लोग करते हैं यह चीज में पता चल जाते कि हाँ हमें 70,000 के अंडर देखनों को मिल सकता है अब बात करते हैं इसके लांच डेट की हमें लांच देखनों कब प्लस प्लस क्योंकि बटना अपना लार्च सीरिज लांच किया था जो कि आपने ऑलणे था यहे लांच के अपने आपको इसके पर आप यह प्लस ऐग। model देखने को मिलेंगे लॉंच उसके थोड़े ताइम बाद आपको भी वो X80 लॉंच देखने को मिलेगा तो यह सारी तो थी इसकी लेक्स व रूमर्स जो कि मैंने आपको बता दिया वैसे आपको क्या लगता है कि इस फोन के नदर में और क्या कुछ खास देखने को मिल सकता ह आपको जो भी लगता है मुझे कमेंट सक्से में जरूर बताना तो बस फिलाट वीडियो में इतना है आसकर तो में तरफ से दिज्ञान करें आप लोगों को पसंद आए होगी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और अगर आप इस चैनल पे झाल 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